और ये हैं वो खिलाडी जो दोनों टीमों के लिए आज के मैच में खेलेंगे तेज गेंबास को लाया जा रहा है इस छोर से इस पारी की पहली गेंद खिलने के लिए ये शॉट गया हवा में और गैप ने भी गया नहीं भाईया ये गेंद कहां जाएगी बहुत ही बड़िया शॉट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बाज ऐसे शॉटों के लिए ये शॉट गया हवा में और गैप में भी गया मेरी माने तो अपने आप को खुश किसमत समझे जो अपे इपीस में ही घड़े है ये शॉट गया हवा में और गैप में भी गया तो ये एक्स्ट्र कवर पर फिल्डर लगाया है पना शॉर्ट लगाया उच्छा भी था लंबा भी आपनले का बीचो बीच से था टेट एंड होगा शॉर्ट गेनवास के पुरे अकर्ड को चकना चूर करती हुई छे रन बहुत ही बड़िया साजेदारी गेनवासों को विकेट लेना ही होगा अच्छा लग रहे कि दर्शक भी इसमें शामिल है और ये बोल्ड बेतरीन गेनवाजी फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वाह क्या बात है बहुत ही अच्छा अर्दशतक काफी दिनों से ये फॉर्म में नहीं चल रहे थे पर आज ये बहुत ही निराश लग रहे हैं जाओ लेकिन रन आउट कभी मत होना अक्सर देखा गया है के रन आउट मैच की परिस्थिती बदल देती है ये शॉट गया हवाना और गैप में भी जया ये बात विपक्षी टीम को बखू भी मालू है वहती नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रन इच्छे फील्ड प्लेस्मेंट्स लगाए है आज यहाँ यह शॉट खिलने की लगता है अपनी एका ग्रता खो बैठे अगर इसी तरह मारते रहे तो बॉल चेंज करने की नौवत आ जाएगी बहुत ही खुपसूरत बाउंडरी हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहाँ और यह आउट विकेट समाल के खेलना होगा यहाँ मैच स्पिन गेन बास को लाया जा रहा है यहाँ इनकी धीमी गती की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पार यहीं समाप्स हो सकती है इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छकके ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे अगर इसी तरह मारते रहे एग तो बॉल चेंज करने की नौवत आ जाएगी बहुत ही खुबसूरत बाउंडरी बढ़िया टाइमिंग और शॉर्ट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में हैं बड़ी पारी खेलने का पूरा मुलता है कहीं उसे गवा न बैठे और से गेन बाजी कर रहे हैं तरकश में से एक और चौक का निकल सकता है चलिए देखते हैं क्या शॉट लगा है करारी मार भीमी गथी की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्स हो सकती है जिस तरह आज कल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बहुत ही बड़ा सिक्स मालो कह रहे थे के जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं थेल पा रहे हैं इस शोट को कप्तान किया जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फील्ड प्लेस्मेंट्स लगाए हैं आज यहां खूपसूरत शोट और चार रन गेंदबास के चक्के छुड़ाते हुए बॉल सीधे बाउंडरी रेका के उस पार गेंदबास अपने पसंदीदा छोड से गेंदबास ही कर रहे हैं और यह चार रन खूपसूरत तक्मीक का प्रदर्शन शोट गेंदबास से पूरे अकड को चक्कना चूर करती हुई छे रन ती रनी मेट्वीन दे विकेट्स पॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन हवा में उठा दिया है और यह चे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते बहुत ही भेदरीन कपतानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट एंड होगा इसे मालूम है कि गेंद का क्या हश्र करना है इच्या हो रहा है रोमांच से भरपूर दर्शक भी इस उच्सतर की क्रिकेट का मजा उठा रहे है उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई सदेह नहीं था कि यह छे रन है दिल खुश कर दिया इस बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रन ये पारी इनका जरूर मनोबल उपर करेगी भाईया ये गेंद कहा जाएगी और इसी के साथ मैच समाप्त गेंद बाजो ने तो अच कमाली कर दिया बहुत ही जादा नियंतरन के साथ बोलिंग की है अच आखिर में ऐसा लग रहा था कि बल्ले बाजो के लिए ये स्कोर तो बहुत जाएगी